नमस्कार, मैं abhishek goswami आप सभी का फिर से एक बार स्वागत करता हूं अपने इस नए ब्लॉग वीडियो में। दोस्तों, काफ़ी सारे लोगों का कमेंट आ रहा था कि भैया आप used car बाजार का वीडियो दिखाते हैं, यूज्ड बाइक बाजार का वीडियो दिखाते हैं, तो नीलामी में जो गाड़ियां बिकती है, जो सरकार द्वारा नीलाम की जाती हैं गाड़ियां, उसमें हम कैसे भाग लेके अच्छा खासा सस्ता में कैसे गाड़ी खरीद सकते हैं। तो आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि नीलामी में आप कैसे भाग ले सकते हैं और कब नीलामी होने वाली है और कौन कौन सी गाड़ियाँ उस नीलामी में हैं और कैसे आप उसमें गाड़ी सस्ते में खरीद सकते हैं। आपने देखा होगा Bihar में शराबबंदी के बाद शराब के साथ पकड़ी जाने वाली गाड़ियां थानों में हर जगह बंद थी, लेकिन अभी Bihar सरकार का उस पर आदेश आया कि भाई उस सारी गाड़ियों को जो सड़ती रहती हैं थानों में, उससे कबाड़ होने से पहले उसको नीलाम कर दिया जाए ताकि उससे कुछ रेवेन्यू जनरेट हो सके। तो कई बार नीलामी हो चुका है और एक बहुत बड़ी संख्या में 7 फरवरी को नीलामी होने वाली है, जिसके बारे में आज के वीडियो में हम वीडियो वीडियो में बताएंगे कि कौन कौन सी गाड़ियां हैं। पूरा लिस्ट हमने अपलोड कर दिया है अपने टेलीग्राम चैनल पे। डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, उस लिंक पे क्लिक करेंगे आपको पीडीएफ मिल जाएगा। उस पीडीएफ में आप देख सकते हैं कि कौन-कौन सी गाड़ियां हैं। पूरा डिटेल हम इस वीडियो में भी बात करेंगे और कैसे आप उसमें भाग ले सकते हैं, कहां पे आपको जाना होगा, क्या करना होगा, पूरा डिटेल इस वीडियो में बताने वाले हैं। तो सबसे पहले हम थोड़ा सा एक गवर्नमेंट का जो नोटिफिकेशन आया है, मैं लैपटॉप पे स्क्रीन पे आपको ले चलूँ, मैं दिखा दूँ आपको। यहाँ पे आप देख सकते हैं समाहरणालय gopalganj। चूँकि मैं अभी gopalganj में हूँ, पूरे Bihar में नीलामी चल रही है, लेकिन मैं gopalganj का बता रहा हूँ चूँकि gopalganj का नोटिफिकेशन मेरे पास है। ऐसे ही सब जगह पे होने वाला है और gopalganj बॉर्डर क्षेत्र है, यूपी Bihar का बॉर्डर है और शराब की तस्करी यहाँ पे बॉर्डर पे ज़्यादा पकड़ी जाती हैं गाड़ियाँ, तो यहाँ पे ज़्यादा गाड़ियों की संख्या है जो नीलामी होने वाली है। और बढ़िया बढ़िया गाड़ी, जैसा कि मैंने लिस्ट में देखा, और सस्ते दरों पर वो गाड़ियाँ हैं। पूरा डिटेल हम लोग बात करेंगे। थोड़ा सा मैं स्क्रीन पे आपको ले चलूँगा, नोटिफिकेशन आपको दिखा दूँ। ये समाहरणालय gopalganj की तरफ से ये मध्य Bihar मद्य निषेध और उत्पाद अधिनियम 2016 के तहत अधिहरित वाहन की सार्वजनिक नीलामी की सूचना है। पूरा डिटेल हम लोग बात करते हैं। इसमें आप देख सकते हैं, यहाँ पे लिखा गया है कि सर्वसाधारण को सूचित किया जाता है कि Bihar राज्य में पूर्ण शराबबंदी के उपरांत शराब को ढोने में प्रयुक्त वाहन को समाहर्ता सह जिला दंडाधिकारी gopalganj के द्वारा अधिनियम में विहित प्रावधानों के अधीन अधिहरित किया गया है, जिसकी सार्वजनिक नीलामी द्वारा बिक्री किया जाना राज्य हित में आवश्यक है। तद आलोक में निम्नलिखित वाहनों की नीलामी जैसा है कि उसी स्वरूप में के आधार पर अधोहस्ताक्षरी अधिकारी के द्वारा दिनांक 7 फरवरी सोमवार को 11 बजे पूर्वाह्न में सुबह 11 बजे समाहरणालय सभा कक्ष में नीलामी की जाएगी। उक्त तिथि को किसी कारणवश नीलामी अगर नहीं होती है तो अगले दिन यानी 8 फरवरी को होगी। अगर उस दिन भी नहीं होता है, दिक्कत होती है, तो फिर 9 फरवरी यानी 7, 8, 9 फरवरी को नीलामी किया जाएगा। आप यहाँ पे लिस्ट देख सकते हैं, यहाँ पे पूरी गाड़ियों की यहाँ पे लिस्ट दिया हुआ है। मैं पूरा डिटेल डिस्क्रिप्शन में लिंक है, टेलीग्राम चैनल पे जाएंगे पूरा पीडीएफ आपको मिल जाएगा, आप वहाँ से देख सकते हैं। और यहाँ पे देख सकते हैं आप, जैसे एस्टर कार है और ये एच आर नंबर हरियाणा का नंबर है, इसका पचासी हज़ार बोली लगाना है। अब इसमें आपको कैसे बोली लगाना होगा मैं उसके बारे में बात करूंगा। ये पचासी हज़ार का इसका रखा गया है मिनिमम अमाउंट, इसके ऊपर आपको बोली लगाना होगा और इसके ऊपर बोली लगाना होगा मतलब पचासी हज़ार। अगर पचासी हज़ार कोई और कोई और फिर आपसे ज़्यादा देना चाहता है तो दो तीन हज़ार रुपये बढ़ा के वो बोलेगा, यानी अट्ठासी हज़ार। वो फिर आपको बढ़ना होगा तो फिर अट्ठासी हज़ार में दो तीन हज़ार आपको बढ़ के बोलना होगा। यानी बाइक में एक दो हज़ार बढ़ना पड़ता है और दो तीन हज़ार रुपये बढ़ना पड़ता है कार में, अगर आपको उसमें बोली लगाना है तो। और ये जो अमाउंट है उत्पाद, ये, ये गाड़ी का जो जैसे एस्टर कार का पचासी हज़ार रुपये जो रखा गया है, इसका बीस परसेंट अमाउंट, अगर इस इस गाड़ी के लिए आप बोली लगाने जा रहे हैं तो इसका बीस परसेंट अमाउंट का डिमांड ड्राफ्ट आपके पास जमा किया होना चाहिए उसमें भाग लेने के लिए। पूरा डिटेल हम लोग बात करते हैं। पहले ये गाड़ियों का लिस्ट आप देख लीजिए। यहाँ पे मोटरसाइकिल है जो बारह हज़ार पाँच सौ है, वैगन are है। साइड में आप देखेंगे उत्पाद वाद संख्या, ये केस नंबर है एक सौ पचपन बटा इक्कीस, यानी एक सौ पचपन केस नंबर है और इक्कीस ये उत्पाद विभाग में ये केस है उत्पाद वाद संख्या में। और वैगन are है, यहाँ पे देख सकते हैं नब्बे हज़ार का वैगन are है। ये जो गाड़ियों का नंबर है इसे आप ऑनलाइन चेक कर सकते हैं कि गाड़ियाँ कब की है, कौन सी मॉडल है, पूरा गाड़ियों का नंबर इसमें पूरा लिस्ट दिया गया है, आप देख सकते हैं यहाँ पे। और इसमें थोड़ा सा पूरा यहाँ पे और अलग अलग गाड़ी कहाँ पे है अभी, कहाँ कैसे देखेंगे कि भाई अगर आप चाहते हैं कि बोली लगाने से पहले आपको जाके गाड़ी देख लेना है, ये नियम है कि आपको पहले से जाके देख लेना है, फिर आप उसमें जाएं, भाग लें। पहले गाड़ियों को आप देख लें कि भाई आप जिस गाड़ी को लेने जा रहे हैं आपके लायक है कि नहीं, आपको पसंद है कि नहीं। यहाँ पे आप देख सकते हैं ऊपर दिया गया है क्रम संख्या, थाना उत्पादवाद संख्या दिया गया है, वाहन का प्रकार यानी कौन सी गाड़ी है, वाहन का निबंधन संख्या यानी कहाँ की गाड़ी है, रजिस्ट्रेशन नंबर है, वाहन कहाँ है वो स्थान यहाँ पे लिखा गया है, उत्पाद मालखाना, उत्पाद मालखाना, उत्पाद मालखाना। नीचे देखिए हथुआ थाना, उचका गांव थाना, जो जहाँ पे गाड़ी है उत्पाद मालखाना, यहाँ पे आप बलथरी चेक पोस्ट पे वहाँ पे है, फिर था, हर थानों में है जो वहाँ पे, ये पूरा लिस्ट दिया गया है। इस पे फुलवरिया थाना देख सकते हैं, कटिया थाना, जहाँ पे जो गाड़ी है, ये मोटरसाइकिल है, ये कटिया थाना में है, पंद्रह हज़ार की उसकी बोली है। तो सस्ते में बढ़िया बढ़िया गाड़ी, नई नई गाड़ियाँ आपको सस्ते में नीलामी में मिल जाती है। मैं थोड़ा सा आपको नीचे ले चलूँ, ये पूरा लिस्ट आप डाउनलोड कर सकते हैं, मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया हूँ वहाँ से। और आगे ऐसी कोई सूचना आती है तो वो टेलीग्राम चैनल को आप सब्सक्राइब कर लेंगे तो फिर ये इस तरह की लिस्ट आपको वहाँ से मिला करेगी। और मैं डॉक्यूमेंट के बारे में बात करूं कि आपको कौन-कौन से डॉक्यूमेंट लेके जाने होंगे, तो ये जो नियम शर्तें हैं आप पॉज करके पढ़ भी सकते हैं, मैं यहाँ पे दिखा रहा हूँ। इसमें लिखा गया है कि नीलामी हेतु नियम और शर्तें, नीलामी में भाग लेने वाले इच्छुक व्यक्ति निर्धारित स्थान, तिथि एवं समय पर उपस्थित होकर नीलामी में भाग ले सकते हैं। वहाँ पे आपको टाइम से पहुँच जाना है। दूसरा नियम है कि उपरोक्त विवरणी के स्तंभ छः में अंकित राशि को वाहन का सुरक्षित मूल्य माना जाएगा। सुरक्षित मूल्य कम से, से कम बोली लगाने की अनुमति नहीं है। मतलब जो बोली फिक्स दी गई है कि भाई इस कार की पचासी हज़ार है तो पचासी के ऊपर आपको बोली लगाना है, उससे नीचे बोली नहीं लगा सकते।
नीलामी में भाग लेने वाले व्यक्ति को अनुलग्न ए में अंकित घोषणा पत्र पर हस्ताक्षर कर आ, करना होगा। घोषणा पत्र क्या है मैं उसको दिखा दूँ थोड़ा सा, ये देख सकते हैं आप, ये घोषणा पत्र है। मैं डिस्क्रिप्शन इसका भी मैं टेलीग्राम पे दे दिया हूँ, इसे डाउनलोड कर सकते हैं। ये इस पर आप सिग्नेचर करके ले जा सकते हैं, जिसमें लिखा रहेगा कि मैं प्रमाणित करता हूँ कि नीलामी हेतु आम सूचना में उल्लिखित नियमों एवं शर्तों को मैंने पूरी होश हवास में पढ़ लिया था। इसे पूर्णतः समझ लेने के उपरांत ही मैं इस नीलामी की प्रक्रिया में भाग ले रहा हूँ। इन नियमों एवं शर्तों को पूर्णतः पालन करूँगा। मतलब घोषणा पत्र अपना सेल्फ अटेस्टेड आप इसमें आपको ये दे देना है। उसमें ये आप पूरा जो ड्राफ्ट देंगे उसका नंबर, जो गाड़ी जिस जिस गाड़ी के लिए आप देख सकते हैं नीचे में दिया गया है, जो जिस गाड़ी के लिए आप जमा कर रहे हैं वो गाड़ी का नंबर वगैरह दे सकते हैं। पूरा डिटेल आप इसमें फिल करके और नीचे है जो प्राप्ति रसीद आप वहाँ से ले लेंगे ये देने के बाद। अब आते हैं फिर से हम लोग गाड़ियों के लिस्ट पे। तो यहाँ पे नियम वो देख लिया आपने, घोषणा पत्र क्या होता है। अब आगे बात करते हैं नीलामी में भाग लेने हेतु वाहन के सुरक्षित मूल्य का बीस प्रतिशत यानी बीस परसेंट आपको अग्रिम राशि देना होगा। चार फरवरी से पहले आपको जमा कर देना होगा। ये ड्राफ्ट जो होगा वो होगा बैंक अधीक्षक उत्पाद gopalganj यानी एक्साइज सुपरिटेंडेंट gopalganj के नाम से होगा। Payable at SBI main branch Gopalganj के नाम से होगा। और ये ड्राफ्ट बना के आपको चार फरवरी तक जमा कर देना होगा। पूरा इसको आप डाउनलोड कर लेंगे। आप आराम से अगर भाग लेना चाहते हैं तो ये पूरा नियम शर्तें पढ़ लेंगे। नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप वहाँ से ले लेंगे। नीलामी में सफल व्यक्ति का अग्रधन प्रतिभूति राशि नीलामी की तय राशि में संयोजित कर ली जाएगी एवं असफल व्यक्तियों का अग्रधन प्रतिभूति राशि वापस कर दी जाएगी। माने बीस परसेंट वाला जो आप ड्राफ्ट देंगे, अगर आप नीलामी में अगर आपके नाम से गाड़ी होती है, आप उसमें आप गाड़ी आप मतलब बोली आपकी सबसे ऊपर है और आप वो नीलाम वो गाड़ी आपके नाम से की जाती है, तो जो बीस परसेंट आपने दिया है वो बाकी अमाउंट में से माइनस किया जाएगा, रेस्ट अमाउंट आपको देना होगा और बाकी जो अगर उसमें जिसको नहीं मिलती है गाड़ी उसका पैसा रिटर्न कर दिया जाएगा। किस स्थिति में रिटर्न नहीं होगा वो मैं आगे बताऊंगा कि वो पैसा रिटर्न नहीं होगा तब जब मैं आगे मैं इसमें बताता हूँ। नीलामी में सफल व्यक्ति को उसी समय बोली कि शेष राशि एक ही किस्त में जमा करनी होगी, जो बाकी शेष है उसी समय जमा करना होगा। इसमें विफल होने पर अग्रधन राशि जब्त कर दूसरे नंबर पर आने वाले नील, माने अगर आप आप सफल नहीं होते, अगर उस समय एक बार में आप पैसा नहीं जमा करते हैं तो बाकी जो बीस परसेंट जो अमाउंट है वो आपका जब्त कर लिया जाएगा, वो रिफंड नहीं होगा और दूसरे नंबर पर जिसकी बोली होगी उसको गाड़ी दिया जाएगा। ये अगर आप बोली लगाते हैं तो पहले आपको ये समझ लेना चाहिए कि भाई आपके पास रेस्ट अमाउंट है, तभी आप उसमें भाग लें। नीलामी की प्रक्रिया में समाहरणालय अथवा इससे संलग्न कार्यालय, इससे अधीन किसी भी कार्यालय के सरकारी कर्मी, पदाधिकारी, पुलिस अधीक्षक के कार्यालय अथवा इससे संलग्न थाना कार्यालय के कर्मी, पदाधिकारी एवं अन्य सरकारी कर्मी भाग नहीं लेंगे। माने जो इससे जुड़े हुए लोग हैं वो भाग इसमें नहीं लेंगे। हो सकता है मिलीभगत की वजह से ऐसा नियम बनाया गया हो कि भाई वो लोग अपने फ़ायदे के लिए कुछ कर सकते हैं।
सफल बोलीदाता को अपने प्रयोजन के लिए वाहन प्राप्त कर लेने पर नियमों के अनुसार अपनी लागत और जिम्मेदारी पर अपने नाम पर वाहन को स्थानांतरित कराना होगा। नीलामी कर्ता वाहनों के पंजीकरण के लिए किसी तरह के संबंधित या जिम्मेदार नहीं होगा और सफल व्यक्ति को वाहन सौंपने के उपरांत इसका कोई भी उत्तरदायित्व तो नहीं होगा। यानी गाड़ी लेने के बाद ये सरकार की कोई जिम्मेवारी नहीं है, आपको खुद से इसका ट्रांसफ़र कराना होगा, सब कुछ खुद से कराना होगा। मतलब नीलाम हुआ, गाड़ी आपके नाम हो गया, उसके बाद उसकी जिम्मेवारी विभाग की नहीं है। अपने विवेक से बिना कारण बताए किसी भी समय नीलामी की प्रक्रिया रोकने, किसी वाहन अथवा संपूर्ण वाहन की बोली को स्वीकार करने अथवा अस्वीकार करने का निर्णय नीलामीकर्ता सुरक्षित रखता है तथा यह निर्णय अंतिम होगा। मतलब वो लोग अपने हिसाब से डेट चेंज कर सकता है, अपने हिसाब से कुछ भी इसमें नियम कानून चेंज कर सकता है, यह अधिकार उनके पास है। कार्य दिवस में वाहन उसमें वाहन के अवलोकन के संबंध में अथवा नीलामी से संबंधित अन्य जानकारी हेतु अधीक्षक महा मदनिषेध गोपालगंज मोबाइल नंबर इतना से संपर्क किया जा सकता है। यानी जो वहाँ के अधीक्षक साहब हैं मदनिषेध विभाग के, उनका नंबर यहाँ पे है, आप इनसे संपर्क कर सकते हैं। मैं नंबर डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, कोई भी इंक्वायरी हो उनसे आप कॉल पे बात कर सकते हैं। उपयुक्त सभी वाहन मालिकों को सूचित किया जाता है कि इन सभी वाहनों की नीलामी की जाएगी। यदि इन वाहनों से संबंधित कोई मामला या अपील या पुनरीक्षण वाद किसी न्यायालय में दायर किया गया है, विचाराधीन है, तो वाहन मालिक द्वारा नीलामी तिथि के एक दिन एक, एक कार्य दिवस पूर्व, ये उनके लिए है जिनकी गाड़ी नीलामी में है, जिनकी गाड़ी पकड़ी गई है, उनके लिए है कि अगर आपको कुछ उस पर अगर कोर्ट वगैरह में केस चल रहा है तो एक दिन पहले आपको वो सब पेपर वगैरह सबमिट करना होगा। ये नीलामी में भाग लेने वाले के लिए नहीं है। माननीय न्यायालय से एतत् संबंधी आदेश प्राप्त होने पर किसी भी वाहन की नीलामी रोकी जा सकती है। अगर अगर कोर्ट की आदेश आता है कि इस गाड़ी की नीलामी रोकी जाए तो उसे रोकी जा सकती है। यह नीलामी Bihar मद्य निषेध एवं उत्पाद उत्पाद नियमावली 2021 के संगत प्रावधानों के अवलोक में की जाएगी। यह है सिग्नेचर है समाहर्ता सह जिला दंडाधिकारी गोपालगंज, और ये पूरा नियम और शर्तें आप पढ़ सकते हैं, डाउनलोड कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक आपको मिलेगा। और घोषणा पत्र मैंने ये दे दिया है और इसे आप डाउनलोड करके यूज कर सकते हैं। बाकी मैंने ये बताने की कोशिश की कि भाई भारी संख्या में गोपालगंज में अभी नीलामी होने जा रही हैं गाड़ियां और इसमें भाग लेकर आप अच्छा खासा सस्ते में बढ़िया गाड़ी खरीद सकते हैं। पूरा डिटेल जानकारी के लिए मैं इसको डाउनलोड करें और इसे पढ़ें। एक बार मैं दिखा दूं आपको, अगर आप समझ रहे होंगे कि भाई इसमें कहीं महंगी गाड़ियां हों, ज़्यादा महंगी नहीं, सस्ते में बढ़िया गाड़ी मिल जाती है। जैसे अल्टो कार आप पैंतीस हज़ार की यहाँ पे देख सकते हैं। ये एच आर तीस सी बानवे उनतीस ये उत्पाद मालखाना में है, तीन सौ पचहत्तर नंबर पर आप देखेंगे अल्टो कार मात्र पचहत्तर हज़ार में है। यहाँ पे ट्रक देखेंगे तीन सौ चौहत्तर नंबर पे आप देखेंगे वो ये एक लाख पचहत्तर हज़ार में ट्रक है। यूपी संतावन की गाड़ियां हैं एक लाख पच्चीस। ऐसा नहीं है कि Bihar की केवल गाड़ियां हैं, ये हरियाणा से लेकर यूपी जो भी शराब के साथ पकड़ी गई हैं वो गाड़ियां हैं। यूपी की है, झारखंड की है, Bihar की है, दिल्ली की है, हरियाणा की मैक्सिमम गाड़ियां हैं। और इन सब गाड़ियों के नीलामी में आप भाग ले सकते हैं। सस्ते में बढ़िया बढ़िया गाड़ी अवेलेबल है। यहाँ पे ट्रक एक आप देखेंगे तीन सौ तैंतीस नंबर जब आप लिस्ट देखेंगे उसमें देखेंगे पचहत्तर हज़ार में है। और ढाई लाख में यहाँ पे देखेंगे ट्रक है, एच आर नंबर है तीन सौ चौंतीस नंबर पे। और राजस्थान की भी गाड़ियाँ हैं कुछ। ये आई टेन कार है, B R zero one Patna का है, डेढ़ लाख में आपको मिल जाएगा। और स्विफ्ट कार है, आप देख सकते हैं B R zero one B N, ये है पचपन हज़ार में स्विफ्ट कार है। ये आप देखेंगे ये पचपन हज़ार में स्विफ्ट कार है, ये तीन सौ पच्चीस नंबर पे है। आप देखेंगे इसको डाउनलोड करके पूरा देख सकते हैं। बस है, यूपी छाछठ नंबर बस है और ये तेरह तेरह लाख पच्चीस हज़ार की है बस है ये। और सस्ते सस्ते में बढ़िया गाड़ी, फैमिली कार बहुत सस्ता सस्ता इसमें है। मैंने पूरा लिस्ट देखा और बारह से पंद्रह हज़ार में बढ़िया बढ़िया मोटरसाइकिल है। तो हम चाहेंगे कि सात फरवरी को आप नीलामी में शामिल हों, पूरा पहले से पेपर रेडी कर लें और इसमें कुछ भी इंक्वायरी हो तो आप जो उत्पाद अधीक्षक महोदय हैं उनका मैं नंबर आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूं, उस पर कॉल करके कुछ भी इंक्वायरी कर सकते हैं। सात फरवरी, आठ फरवरी, नौ फरवरी को भयंकर नीलामी होने वाली है, मतलब बड़ी मात्रा में नीलामी होने वाली है। टोटल गाड़ियों की संख्या अगर हम बात करें तो ये गोपालगंज में जो गो, गोपालगंज समाहरणालय कक्ष में ये होगा, टोटल 431 गाड़ियां हैं और सभी की नीलामी होना है। हुंडई वरना कार यहाँ पे देख सकते हैं मात्र पचपन हज़ार में है। तो बढ़िया मौका है, सर, सरकार द्वारा दी जा रही है, आप ट्रांसफ़र करा के अपने नाम से इसको कर सकते हैं, पेपर वगैरह का टेंशन आपको लेना नहीं है। नीलामी में शामिल हो, कुछ भी इंक्वायरी हो तो आप कमेंट करें, हम उस पर भी आगे भी आपको बताएंगे कि भाई कैसे, और भी जो कमेंट होगा, जो इंक्वायरी होगा, जो आपके सवाल होंगे उस पर भी हम वीडियो बनाएंगे और उसके बारे में भी आपको बताएंगे। फिलहाल अगले वीडियो में हम आपको दिखाएंगे कि कहाँ पे गाड़ियाँ रखी गई है, किस कंडीशन में गाड़ियाँ हैं। अगले वीडियो में आपको पूरा डिटेल दिखाते हैं और हम चाहेंगे कि आप इस नीलामी का लाभ लें और अगर आप नीलामी में जा रहे हैं तो हमें कमेंट करके बताएं कि भाई हम भी नीलामी में भाग ले रहे हैं। हमें खुशी होगी कि हमारे वीडियो के माध्यम से आप कोई अच्छा गाड़ी खरीदने जा रहे हैं। फिलहाल आज के वीडियो में हम विदा चाहेंगे। आपको आज की वीडियो कैसा लगा, ये इन्फॉर्मेशन कैसा लगा, हमें कमेंट करके जरूर बताइए और हमारे लिए कोई भी सुझाव हो तो उसे भी कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिए। वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर कीजिए। हम फिर मिलते हैं किसी ऐसे नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बने रहिए हमारे ब्लॉग चैनल के साथ। नमस्कार, धन्यवाद।